Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट idli की recipe. ये जो recipe है वेरी easyrecipe है और जल्दी बनने वाली recipe है। आप इसको सांभर के साथ और चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। अभी सबसे पहले हम लेंगे चावल का आटा। पिसा हुआ चावल रहता है उसका आटा हमने लिया हुआ है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे सूजी। जो बारीक वाली स्मॉल सूजी रहती है वो हम इसमें यूज़ करने वाले हैं। अभी वो सूजी ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे दही। दही खट्टापन के लिए हम इसमें ऐड करने वाले हैं। अभी ये पूरी तरह से हम इसको मिक्स करके लेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी हमको जो idli का बैटर लगता है उस हिसाब से इसमें हम ऐड करने वाले हैं। आप देख सकते हो अभी हमारी ये कंसिस्टेंसी है, इस हिसाब से इतना पानी हमने हमने इसमें ऐड किया हुआ है। अभी इतना कंसिस्टेंसी हमको इनफ है तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। अभी ये हमारा ढक के एक आधा घंटा के लिए हमने ढक के रखा था। आप देख सकते हो ये अच्छे से हमारा जो चावल और वो सब था वो अच्छे से भीग गया है और फूल भी गया है जो हमने रवा लिया था। अभी इसमें हम डालेंगे सॉल्ट। सॉल्ट को हम टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड करने वाले हैं। इसको हम अच्छे से अभी मिक्स करके लेंगे। आप देख सकते हो हमारा जो पूरी तरह से बैटर है वो पूरी तरह से रेडी हो गया है। इसको अच्छे से हम फेंट के लेने वाले हैं। अभी इसमें हमने ऐड किया है थोड़ा सा खाने वाला सोडा। सोडा ऐड करने के बाद इसको भी हम मिक्स करके लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद जो हम हमारा जो idli का बर्तन है उसको हमने ऑयल से ग्रीस करके उसमें हमने हमारा जो बैटर है वो हमने डाल दिया है। आप देख सकते हो हमने सारे जो idli है इसमें बैटर है इसमें हमने ऐड कर दिया है। अब ये पूरी तरह से भरने के बाद इसको हम डालेंगे कुकर में। कुकर में सबसे पहले हमने पानी बॉईल करके लिया हुआ है और अभी ये जो हमारा बर्तन है उसको डाल देंगे। एक 15 मिनट्स के लिए हम स्टीम करने के लिए रख देंगे। अभी आप देख सकते हो 15 मिनट्स के बाद हमारी जो इंस्टेंट idli है वो पूरी तरह से रेडी हो गई है खाने के लिए। अभी इसको हम आसानी से निकाल सकते हैं। आप देख सकते हो कैसे आसानी से निकल रही है।
इस idli को निकालने के लिए आप स्पून का नहीं तो जो हमारा चाकू रहता है उसका यूज़ कर सकते हो।
अगर आपको जब भी खाने का मन करे या कोई गेस्ट आ जाए तो आप ये इंस्टेंट idli बना सकते हो। आप देख सकते हो हमारी जो इंस्टेंट idli है पूरी तरह से अभी रेडी हो गई है।
इस idli को बनाने के लिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और आसानी से ये हमारी idli है वो रेडी हो जाती है। आप इसको हमारी जो कोकोनट चटनी रहती है उसके साथ नहीं तो जो सांभर रहता है उसके साथ भी आप सर्व कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे हमने सांभर के साथ सर्व किया हुआ है। और कोकोनट चटनी की जो recipe है उसको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हो।
और हमारी ये idli है जो इंस्टेंट idli की recipe अभी रेडी हो गई है। वेरी सिंपल recipe है और वेरी easyrecipe है। आपको भी ये recipe अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.